साथियों नमस्कार, Algebra के एक शानदार क्लास में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग Algebra के महत्वपूर्ण सवालों को करेंगे जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और हर एक एग्जाम के लिए ये महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर बेस्ट कॉन्सेप्ट आपको देंगे, साथ में ट्रिक की भी बात करेंगे, सब कुछ आपको आसानी से समझा दिया जाएगा। यहाँ पर पहले सवाल की हम लोग बात करते हैं। सवाल नंबर एक क्या दिया है, यदि x और y शून्य नहीं है और असमान परिमेय संख्या है तो इसका वैल्यू आपको यहाँ पर बताना है कि भाई यहाँ पर क्या होगा। ठीक है, अब देखिए दोस्तों ये जो सवाल है ना, ये सवाल है आपका Algebra का जो बेसिक सा फॉर्मूला होता है उस पर आधारित है ये। अगर आपको फॉर्मूला पता है तो आप इस सवाल को आसानी से लगा ले जाएंगे। तो पहले आप फॉर्मूला जान लीजिए। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है आपको x प्लस वाई का होल स्क्वायर। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है पहले तो ये समझिए। पहले हम लोग ऊपर वाले को सॉल्व करते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों x प्लस वाई का होल स्क्वायर होता है x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर और plus two into x y, यही ना फॉर्मूला होता है। तो ये हो गया x प्लस वाई का होल स्क्वायर का फॉर्मूला। फिर लगा है माइनस, तो हमने माइनस लगा दिया। अब x माइनस वाई का होल स्क्वायर क्या होता है, तो x माइनस वाई का होल स्क्वायर होता है दोस्तों, ये होता है x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर, लेकिन जब हम टू एक्स वाई लिखते हैं तो अगर बीच में माइनस लगाए तो हम यहाँ पर माइनस लगा देते हैं, यानी यहाँ पर ये हो जाएगा माइनस टू एक्स वाई। ठीक है, अब यहाँ से अगर हम इसको सॉल्व करें थोड़ा सा तो कितना हो जाएगा देखिएगा, प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर, क्योंकि ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई होगा तो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस का वाई स्क्वायर माइनस का वाई स्क्वायर, यहाँ पर माइनस अंदर मल्टीप्लाई होगा ना तो माइनस वाई स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए प्लस टू एक्स वाई, लेकिन ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई हो तो यहाँ भी प्लस टू एक्स वाई, तो प्लस टू एक्स वाई और प्लस टू एक्स वाई कितना हो जाएगा, प्लस का फोर एक्स वाई हो जाएगा। तो दोस्तों ऊपर वाले को जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर ऊपर वाले को सॉल्व करने पर हमारे पास कितना आ गया, हमारे पास यहाँ पर आ गया four into x into y. अब यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर में x और y क्या कॉमन है, तो x और y को हम लोग ले लेते हैं कॉमन। यहाँ पर बचा क्या अंदर, देखिए यहाँ से एक ठो x बाहर लिए तो एक x बचा, y तो हमारा यहाँ से बाहर ही निकल गया। यहाँ पे देखिए माइनस माइनस लगाइए, फिर यहाँ पे एक x कॉमन हो गया, y दो ठो था तो एक ठो y निकाल लिए तो एक ठो y यहाँ पर बचा। अब देखिए दोस्तों कुछ कट रहा है, एक्स वाई और एक्स वाई कट गया, four upon x minus y, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। Four upon four upon x minus y यहाँ पर इसका सही उत्तर बनने वाला है दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा, वो भी बेहतरीन तरीके से। क्लियर हो गई बात, आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही महत्वपूर्ण सवालों को करेंगे, ये सवाल बार बार आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ऐसे महत्वपूर्ण सवालों को इस वीडियो के अंदर हम लेकर आए हैं। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, गौर फरमाइएगा यहाँ पर अगले सवाल पर क्या दिया है, यदि x plus one upon x का वैल्यू कुछ दे रखा है तो आपसे पूछा है x cube plus one upon x cube का वैल्यू क्या होगा। यहाँ पर आपका पावर तीन, एक पावर से तीन पावर में गया है दोस्तों। तो ऐसे सवालों को करने के लिए एक ट्रिक याद रखिएगा। देखिए दोस्तों, अगर आपको यहाँ पर x प्लस है ना, अगर आपको यहाँ पर X plus one upon x की वैल्यू कुछ दे रखा है, मान लीजिए कि यहाँ पर p दे रखा है, तो अगर आपसे पूछा जाता है यहाँ पर कि भाई x cube plus one upon x cube की वैल्यू बताइए, x cube plus one upon x cube की वैल्यू, तो ये हो जाता है दोस्तों इसका क्यूब यानी p का क्यूब, p का क्यूब और माइनस माइनस यहाँ पर प्लस का वैल्यू निकालना है तो माइनस यहाँ पर लगाना पड़ेगा, ठीक ना। अब देखिए इसको तीन से मल्टीप्लाई करके यहाँ पर घटा दीजिए यानी थ्री पी। समझ में आ गई बात? तो ये बात समझ में आ गई ना। अब इसी टाइप से अगर आपको कुछ ऐसा बोल दिया जाता है, इसी का दूसरा टाइप है ना, आपसे अगर बोल दिया जाए कि भाई x minus one upon x का वैल्यू आपके पास कुछ भी दे रखा है, मान लीजिए कि क्यू दे रखा है, ठीक है। अब यहीं पर आपसे बोला जाए कि भाई x cube minus one upon x cube की वैल्यू बताइए, तो ये सीधे सीधे हो जाता है दोस्तों। देखिए यहाँ पे क्या था, दोनों जगह प्लस था तो हमने यहाँ पे माइनस थ्री पी किया था, है ना, तीन से मल्टीप्लाई करके इसमें घटा दिए थे। लेकिन अगर दोनों जगह माइनस है तो आपको क्या करना होगा, इस क्यू का क्यूब करके आपको प्लस तीन गुना इसका जोड़ना पड़ेगा, मतलब क्यू का तीन गुना, ठीक है, इसको तीन से मल्टीप्लाई करके जोड़ देना पड़ेगा। तो ये दोनों फॉर्मूले आप लोग को याद रखना है, इंपॉर्टेंट ट्रिक है ये, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। अब इस सवाल पर आते हैं, क्या दिया है आपको, x plus one upon x का वैल्यू चार है, तो x cube plus one upon x cube, plus का वैल्यू देखिए, प्लस का ही वैल्यू यहाँ पर पूछा जा रहा है, लेकिन पावर एक से पावर तीन में जा रहा है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर इस वैल्यू का पहले तो क्यूब कर दीजिए। यहाँ पर देख लीजिए क्या है, पहले क्यूब करना है माइनस, मतलब कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार का क्यूब हो जाएगा। फिर घटाना किसको है, इसी का तीन गुना करके, तो तीन गुणे तीन गुणे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। यहाँ से चार का क्यूब, चार चौक सोलह चौक चौंसठ, ये हो जाएगा आपको दोस्तों चौंसठ, और चार तिया यहाँ पर हो गया बारह, मतलब इसको घटाएंगे तो ये सीधे सीधे हमारा आ जाएगा कितना, बावन आ जाएगा, fifty two, fifty two is the right answer, option number C यहाँ पर आपका करेक्ट उत्तर बनेगा दोस्तों। तो चलिए ये सवाल तो आपको क्लियर हो गया होगा एकदम अच्छे तरीके से, बेहतरीन तरीके से। बढ़ते हैं हम लोग आगे, अगला सवाल देखते हैं। अब इस सवाल को देखिए दोस्तों, ये सवाल है बड़ा ज़बरदस्त। क्या दिया है, यदि a बटा तीन बराबर b बटा चार बराबर c बटा सात बराबर seven a minus four b plus three c upon p, तो p का यहाँ पर वैल्यू बताना है। देखिए दोस्तों, इसमें थोड़ा सा आपका अनुपात और समानुपात भी घुसा दिया है, लेकिन करना कैसे है, बहुत आसान सा तरीका है। देखिए दोस्तों, जब ऐसी चीज़ें आपके बराबर में दी गई हों तो यहाँ पर सीधे सीधे आपको ये याद रखना है कि ए का वैल्यू सीधे सीधे आप कितना ले लीजिए, तीन ले लीजिए, बी का वैल्यू आप चार ले लीजिए उसके जस्ट नीचे वाला, और सी का वैल्यू सात ले लीजिए। बस यही चीज़ों को लेकर आप इस वाले में पुट कर दीजिए। तो यहाँ पर यहाँ पर क्या दिया गया है, seven a minus four b और प्लस थ्री सी, ये और अपॉन में कितना है, पी है।
अब देखिए दोस्तों, जो भी ऊपर वाले का वैल्यू निकल कर आएगा वही पी के बराबर होगा, क्योंकि चारों बराबर है ना यहाँ पर, तो जो भी ऊपर वाले का वैल्यू निकल कर आएगा वही पी का ही वैल्यू होगा। तो ए के जगह पर क्या रखेंगे, तीन रखेंगे, तो यहाँ पे तीन रख दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा, ए का वैल्यू कितना रखेंगे, तीन रखेंगे, तो सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा, ये हो गया इक्कीस माइनस फोर इंटू बी, तो फोर इंटू बी, बी का वैल्यू क्या है चार, तो चार गुणा चार यानी ये हो जाएगा आपका सोलह। फिर यहाँ पर प्लस है थ्री इंटू सी, सी का वैल्यू सात है, तो तीन गुणा सात कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। अब बटे में हमारा क्या है, पी है दोस्तों। यहाँ से कितना हो गया, इक्कीस में से सोलह गया पाँच, और पाँच में से इक्कीस हम लोग जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा आपका twenty six, twenty six upon P. मतलब कि यहाँ से हम देख सकते हैं कि ट्वेंटी सिक्स जो है पी के बराबर होगा, मतलब कि कह सकते हैं कि पी भी हमारा ट्वेंटी सिक्स के बराबर होगा। तो यहाँ से आपका पी का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा आपका twenty six, option number C यहाँ पर आपका सही उत्तर होगा। देखिए तो इस टाइप के सवालों में आपको सीधे सीधे क्या करना है, जो ऊपर वाले का वैल्यू है वही नीचे वाले को, मतलब कि ऊपर वाले का वैल्यू नीचे वाले के बराबर आप ले सकते हैं। बेसिक से करने जाएंगे, के मानकर करने जाएंगे तो टाइम लगेगा इसमें, ठीक ना। तो I hope कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा ये सारी चीज़ें, ठीक है। कॉन्सेप्ट ज़बरदस्त है, याद रखिएगा इसको। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल पर। दोस्तों यहाँ पर इस सवाल को देखिएगा, ये भी एक आपका चौचक सवाल है, है ना। इसके लिए एक कॉन्सेप्ट आपको याद रखना पड़ेगा, वो कॉन्सेप्ट हम आपको अच्छे तरीके से समझाएंगे यहाँ पर। देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर चाहें तो ए और बी का वैल्यू सीधे सीधे दे रखा है आपको, ए और बी का वैल्यू आप यहाँ पर पुट करके इसको बना सकते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। बताते हैं हम क्या करना है। देखिए यहाँ पर आपको एक कॉन्सेप्ट याद रखना है, एक ट्रिक याद रखना है, फॉर्मूला कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए। ये फॉर्मूला ये है, दो फॉर्मूले हम यहाँ पर बताएंगे, दोनों का प्रयोग बहुत ज़्यादा होता है। देखिए दोस्तों, अगर आपको A cube plus B cube का वैल्यू पता हो या कह लें फॉर्मूला पता हो तो आप आसानी से इसको बना सकते हैं, या फिर A cube minus B cube का भी वैल्यू पता है तो यहाँ से बना सकते हैं, ठीक है। तो A cube plus B cube होता है दोस्तों, ये होता है A plus B, A plus B और इनटू में, इनटू में ए स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और माइनस ए बी, ठीक है, ये होता है। और इसी तरीके से, इसी तरीके से, इसी प्रकार A cube minus B cube है ना, A cube minus B cube का वैल्यू होता है। अब बीच में माइनस लगा है तो शुरू में हम यहाँ पर माइनस लगा देंगे, मतलब ए माइनस बी हो जाएगा, और इनटू में अब यहाँ पर माइनस लगा है तो इधर सभी में प्लस हो जाएगा, यानी A square plus B square और प्लस का ए बी, ये हो जाता है दोस्तों आपका फॉर्मूला, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। अब यहाँ पर जरा गौर फरमाइएगा, ये जो नीचे वाला है डिनोमिनेटर वो क्या है, A cube minus B cube है कि नहीं। अगर A cube minus B cube के जगह पर इस वैल्यू को हम पुट कर दें, इस वैल्यू को, ये फॉर्मूले को, तो क्या हो जाएगा जरा गौर कीजिएगा। ऊपर में क्या है दोस्तों हमारा, ऊपर में है, है हमारा ए स्क्वायर, ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर और प्लस का ए बी, ठीक है।
और डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, a cube minus b cube का सीधे वैल्यू रखिए, तो सीधे जब हम वैल्यू रखेंगे तो ए माइनस बी होगा ये, और मल्टीप्लाई में ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और प्लस का ए बी, यही तो होगा। अब कुछ कैंसिल हो रहा है यहाँ से, देखिए ये और ऊपर वाला कैंसिल हो गया, ऊपर में बचा आपका एक और नीचे में बचा A minus B. A minus B, A का वैल्यू कितना दे रखा है, ए का वैल्यू सोलह, बी का वैल्यू पाँच, तो सोलह में से पाँच घटाएंगे, सोलह माइनस पाँच यानी ये हो जाएगा आपका सीधे सीधे ग्यारह। यानी इस पूरे का वैल्यू, इस पूरे का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर एक बटा ग्यारह। ऑप्शन नंबर पहला सही होगा। समझ में आ गई बात। तो इस टाइप के सवालों को आप डायरेक्टली वैल्यू रख के मत निकालिए, क्योंकि उसमें आपको टाइम लगेगा। सोलह का स्क्वायर करेंगे, पाँच का स्क्वायर करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर आप दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जोड़ेंगे, घटाएंगे, डिवाइड करेंगे, बहुत समय लग जाएगा। और अगर वैल्यू और ज़्यादा दे दिया, मतलब और बड़ा बड़ा दे दिया, जैसे यहाँ पे सोलह के जगह पर कुछ और दे दिया है ना, मान लीजिए कि आपको बयालीस ही दे दिया, तो फिर कैसे करेंगे आप लोग, तो वहाँ पर दिक्कत हो जाएगा। तो इस कॉन्सेप्ट को दोनों को याद रखिएगा, दोनों याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा अच्छे तरीके से, है ना। चलिए I hope कि आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर अगले सवाल पर। अब इस ज़बरदस्त सवाल को देखिएगा दोस्तों, इस सवाल में आपके गलती होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। क्या दे रखा है, one plus one upon T equal to T plus one upon T, तो टी का वैल्यू यहाँ पर आपको क्या होगा बताना है, ठीक है। देखिएगा दोस्तों, ऐसे सवालों में ज़रा गौर कीजिएगा, आप पक्का है कि गलती कर जाएंगे इसमें। इसका सही उत्तर जो होगा ये वाला होगा। अब कैसे होगा ये समझिएगा। यहाँ पर क्या है, one plus one plus one plus one upon T है ना, one plus one upon T equal to यहाँ पे क्या है T plus one upon T. तो अगर एक काम करें, इस टी को दोनों के साथ डिवाइड करना पड़ेगा, तो टी बटे टी, टी बटे टी यानी वन हो गया, और प्लस एक का भी टी के साथ डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन टी। अब क्या यहाँ पर एल एच एस और आर एच एस दोनों बराबर नहीं है दोस्तों? भाई दोनों तो एक ही चीज़ है ना, one plus one, one plus one upon T, one plus one upon T. तो यहाँ पे जब ये दोनों बराबर हैं तो हम टी का वैल्यू कुछ भी रख लें, दोनों तो बराबर ही होगा। टी का वैल्यू यहाँ पर कुछ भी रख दीजिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पे दो रख देते हैं, तो दो यहाँ रखें कि दो यहाँ भी रखना पड़ेगा ना, तो वही मतलब हुआ one plus one by two, one plus one by two, दोनों बराबर ही होगा। ये हमेशा सेटिस्फाई होगा, यानी टी के हर एक वैल्यू के लिए ये सेटिस्फाई होने वाला है। तो वही मतलब है कि कोई शून्य रहित संख्या, कोई भी संख्या हो सकता है जीरो को छोड़कर, जीरो नहीं होगा क्योंकि अगर जीरो होता है तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा। बात सिर्फ इतनी सी है। क्लियर हो गई बात। तो यहाँ पर कोई एक इसका पर्टिकुलर वैल्यू नहीं होगा, पर्टिकुलर इसका सोल्यूशन नहीं निकलेगा। हाँ, सभी वैल्यूज़ हो सकते हैं, कोई भी वैल्यू हम ले सकते हैं, बशर्ते वो जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब कि कोई शून्य रहित संख्या, नॉन जीरो वैल्यू। बात क्लियर हो गई ना। तो हर एक नॉन जीरो वैल्यू के लिए ये सेटिस्फाई होगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही उत्तर बनेगा। है सवाल ज़बरदस्त। अगर आप चाहें तो इसको देखकर, अगर कॉन्सेप्ट समझ गए हों तो आप सिर्फ देखकर इसको बना सकते थे, अब आएगा तो आप लोग बना भी लेंगे, ठीक ना। आगे चलते हैं यहाँ पर अगले सवाल पर।
अब यहाँ पर इस सवाल को देखिएगा दोस्तों, अगर आप इस सवाल में ये नहीं समझ पाए कि प्रश्न बनाने वाले ने क्या कारनामा किया है तो आप इस सवाल में लेकर भटकते रहेंगे कि भाई कैसे करना है इसको। ठीक है, है सवाल ज़बरदस्त। क्या दिया है दोस्तों, x square minus six x plus one equal to zero है, तब x square plus one by x square का वैल्यू यहाँ पर आपको बताना है। ठीक है, आप क्या करेंगे, आप सीधा सीधा यहाँ पर दिमाग लगाएंगे, आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा तब की बात है। खैर यहाँ पर कॉन्सेप्ट हम आपको अच्छे से समझाएंगे। अगर नहीं पता होगा तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर पहले इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप लोग सॉल्व करेंगे और यहाँ से x का वैल्यू निकालेंगे, यही काम तो करेंगे आप लोग, है ना। और फिर उस x के वैल्यू को इसमें पुट करेंगे और वैल्यू निकालेंगे। ऐसा नहीं करना है आपको, यही तो गलती आप करते हैं, कॉन्सेप्ट ना सीख कर ये बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं आप, जहाँ पे आपका समय ज़्यादा खर्च हो जाता है। सवाल क्या है यहाँ पर गौर कीजिएगा। देखिए दोस्तों, पहले हम आपको एक चीज़ समझा देते हैं, कॉन्सेप्ट समझा देते हैं। अगर आपको, अगर आपको x plus one upon x की वैल्यू कुछ भी दे रखा है, मान लीजिए कि p दे रखा है, और आपसे अगर x square plus one upon x square का value, x square plus one upon x square का वैल्यू पूछा जाता है, तो आपको क्या करना है ज़रा गौर कीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर आपको इसका स्क्वायर करना है भाई, वन पावर से टू पावर में जा रहे हैं तो इसका भी हम लोग स्क्वायर करेंगे, यानी p का स्क्वायर करेंगे, और इसमें अगर प्लस का वैल्यू निकाल रहे हैं हम लोग तो माइनस का दो कर देंगे। ठीक है, अगर आपका यहाँ पर माइनस का प्लस का वैल्यू देकर प्लस का ही वैल्यू पूछा जा रहा है तो आप क्या करेंगे, माइनस दो कर देंगे। बात क्लियर हो गई। अब देखिए दूसरा कॉन्सेप्ट समझिएगा। यहाँ पर दूसरा कॉन्सेप्ट ये है दोस्तों कि अगर आपको माइनस का वैल्यू दे दे, यानी one x minus one upon x का वैल्यू दे दे, कुछ भी दे रखा है, पी दे रखा है, एस दे रखा है, कुछ भी दे रखा है, कोई भी वैल्यू, और यहाँ पे आपसे प्लस का वैल्यू पूछा जाए, मतलब कि यहाँ पर हम कह सकते हैं कि x square plus one upon x square का वैल्यू, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, देखिए दोनों जगह प्लस का ही वैल्यू पूछा जा रहा है, लेकिन इसमें प्लस का वैल्यू दिया है, इसमें माइनस का वैल्यू दिया है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, जब माइनस का वैल्यू दिया रहे तो आपको इसका स्क्वायर करने, माइनस का वैल्यू दिया है ना, तो प्लस का टू कर देना है। ठीक है, इसके बेसिक पर यहाँ पर नहीं जा रहे हैं हम लोग अभी, और वीडियो में बेसिक हमने आपको समझा रखा है, तो Algebra के और बेसिक वीडियोस देख लीजिएगा, उसमें आपको इसके बेसिक के बारे में पता चल जाएगा। फिलहाल ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब यहाँ पर इस चीज़ को, ये वाला जो है यहाँ पर ये जो दिख रहा है, ये दोस्तों कुछ हमारा इस टाइप से बन जाएगा या फिर इस टाइप से कुछ ना कुछ बन जाएगा। तो यहाँ पर करके देखते हैं हम लोग क्या दिया है, x का स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस का वन दिया है, इक्वल टू में जीरो दिया है। अगर हम यहाँ पर सभी में x से डिवाइड कर दें, x से अगर हम डिवाइड कर दें तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे x से डिवाइड करेंगे तो ये सीधे सीधे हमारा x ही बचेगा, है ना, क्योंकि एक x से एक x cut जाएगा, माइनस यहाँ पे दोस्तों x से अगर हम डिवाइड करें तो x से x cancel, बचा छः, और प्लस यहाँ पे x से डिवाइड करेंगे तो ये होगा one upon six equal to one upon x equal to zero में x से डिवाइड करेंगे तो ये तो जीरो ही रहेगा। मतलब यहाँ से देख सकते हैं कि आपका X plus one upon x, x plus one upon x minus छः उधर जाएगा तो प्लस छः हो जाएगा। बन गया कि नहीं? बिल्कुल बन गया। यहाँ पर देख लीजिए x plus one upon x का वैल्यू आपको सिक्स दे रखा है। आपसे पूछा क्या जा रहा है भाई कि x square plus one upon x square का वैल्यू बताइए, तो यहाँ से क्या नहीं निकाल सकते बबुआ? एकदम निकाल सकते हो भाई। यहाँ पर x square plus one upon x square का वैल्यू पूछा जा रहा है, तो हमने आपको अभी अभी कॉन्सेप्ट बताया क्या करना है आपको। प्लस का वैल्यू दे के आपसे प्लस का ही वैल्यू पूछा जा रहा है तो स्क्वायर करके दो घटा दीजिए, तो छः का स्क्वायर, छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस में से हम दो घटाएंगे, ये आ जाए आ जाएगा आपका चौंतीस, मतलब कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी आपका करेक्ट होगा। समझ में आया कि नहीं? बिल्कुल समझ में आ गया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। बढ़ते हैं हम लोग आगे अगले सवाल पर। चलिए दोस्तों गौर फरमाइएगा इस सवाल पर। पहले तो इस सवाल को देख कर डरना बंद करिए, सवाल बहुत आसान सा है। आपको दे रखा है x plus x upon y का वैल्यू वन बटे तीन, तो यहाँ पर x square plus one upon x square plus y square upon में x square minus y square का वैल्यू पूछा जा रहा है। देखिए दोस्तों ऐसे सवालों में ना क्या करना है आपको, यहाँ पर कुछ रेशियो टाइप का दे रखा है, है ना, कुछ रेशियो टाइप का दे रखा है, यहीं पे आपको दिमाग भिड़ाना है कि भाई जब हमको रेशियो के टाइप में दिया रहता है तो ऊपर वाला ऊपर वाले का वैल्यू हो जाता है, नीचे वाला नीचे वाला का वैल्यू हो जाता है, यानी x का वैल्यू एक है, y का वैल्यू तीन है, बस यही काम तो आपको करना है। एग्जामिनर आपको घुमाने के लिए ऐसा प्रश्न देता है, बाकी है ये बहुत आसान है ना। तो क्या करना है, x का वैल्यू एक रखना है, y का वैल्यू तीन रखना है, बस इसमें रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। पहली बात तो यहाँ पर देखिए x का वैल्यू एक रखिए तो एक का स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, प्लस y का वैल्यू तीन रखना है, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन का स्क्वायर हो जाएगा आपका सीधे सीधे नौ, और अपॉन में एक का स्क्वायर एक माइनस तीन का स्क्वायर तीन का स्क्वायर नौ, यानी ये हो गया आपका ऊपर में दस और नीचे में आपका आ जाएगा कितना, माइनस का आठ, है ना। अगर आप इसको काटेंगे दो से तो दो से काटेंगे तो ये सीधे सीधे माइनस पाँच दूना दस, चार दूना आठ, माइनस पाँच बटे चार, माइनस पाँच बटे चार ऑप्शन नंबर सी में आपको दिख रहा है, ठीक ना। तो ऐसे सवालों में आपको कुछ और ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। बेसिक तरीका मत लगाइएगा कि यहाँ पर आप यहाँ पर दोनों में ऊपर और नीचे वाई स्क्वायर से डिवाइड करेंगे, फिर आप यहाँ पर एक्स और वाई का वैल्यू रखेंगे, फिर भिन्न को सॉल्व करेंगे, तो वो ज़्यादा लंबा चौड़ा हो जाएगा। सीधे सीधे देखिए भाई, एक्स का वैल्यू एक है, वाई का वैल्यू तीन है, पुट करिए, आपका आंसर आएगा, ठीक है। एकदम शानदार तरीका। आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर अगले सवाल पर। चलिए दोस्तों यहाँ पर इस सवाल को देखिएगा, ये सवाल हमने उठाया है आपके क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, यानी द्विघात समीकरण से, है ना। P का मान ज्ञात कीजिए यदि निम्न समीकरण का मूल वास्तविक और समान हो। यहाँ पर आपको एक समीकरण दे रखा है जो कि द्विघात समीकरण है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। इसमें आपको बताना है कि भाई इसका रूट जो है वो रियल और इक्वल कब होगा, किस p के वैल्यू के लिए होने वाला है। तो यहाँ पर पहले तो कॉन्सेप्ट समझिए। अगर हम बात करें दोस्तों कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन किस फॉर्म में होता है, तो वो होता है ए का इस ए एक्स स्क्वायर है ना, a x square plus b x और plus c equal to zero. ये हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म होता है एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। अब यहाँ पर तीन चीज़ें होती हैं। पहला क्या, पहला हमारा, तो पहला है दोस्तों, पहला कंडीशन ये है, पहला देखिएगा यहाँ पर अगर हमारे रूट है ना, जो रूट्स हैं वो भाई इसके दो रूट होंगे, दो मान होंगे एक्स के, है ना, तो जो रूट्स हैं अगर रियल हैं, real roots real and and unequal, है ना, अनइक्वल ये, तो अगर रूट्स रियल हैं और अनइक्वल हैं तो उसके लिए क्या कंडीशन बनता है, तो उसके लिए बनता है दोस्तों बी स्क्वायर, यानी जो इसका डिस्क्रिमिनेंट है, जो हमारा कहते हैं विविक्त कर हिंदी में, b square minus four a c जो होता है वो ग्रेटर देन जीरो होता है, तब हमारे रूट्स रियल और अनइक्वल होते हैं, यानी असमान होते हैं, अलग अलग होते हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पर कंडीशन क्या बनता है, है ना, दूसरा कंडीशन ये बनता है कि अगर आपके रूट्स, अगर आपके रूट्स यहाँ पर रूट्स इमेजिनरी हैं, है ना, इमेजिनरी यानी काल्पनिक, इमेजिनरी, तो इमेजिनरी अगर रूट्स हैं तो उस उस कंडीशन में हमारा जो यहाँ पर फॉर्मूला बनता है वो होता है b square minus four a c जो है दोस्तों वो लेस देन जीरो होता है, यानी इसका वैल्यू नेगेटिव होता है, तब हमारे रूट्स इमेजिनरी होते हैं, काल्पनिक होते हैं, है ना, या फिर अवास्तविक होते हैं, उसको ऐसे भी कह सकते हैं। तीसरा पॉइंट यहाँ पर याद रखिएगा कि मूल वास्तविक और समान कब होंगे, तो रूट्स जो हैं हमारे, रूट्स यहाँ पर है ना, रूट्स हमारे real, real and equal, real and equal कब होंगे, ये तभी होंगे जब हमारा b square minus four a c ये जीरो के इक्वल हो जाए। समझ में बात आई? तो b square minus four a c, b क्या है हमारे यहाँ पर एक्स का कोफिशियंट, ए क्या है एक्स स्क्वायर का कोफिशियंट, और सी हमारा यहाँ पर फ्री टर्म है यानी स्वतंत्र पद है। अब यहाँ पर इस सवाल की बात करते हैं। आइए दोस्तों देखिएगा, ये है ए का वैल्यू, ये थ्री पी जो है ये बी का वैल्यू है, और ये जो फोर है वो हमारा सी का वैल्यू है। आपको क्या बोला है, मूल वास्तविक होने चाहिए यानी रियल होने चाहिए और समान होने चाहिए यानी इक्वल होना चाहिए। तो बस वही फॉर्मूला लगाएंगे, यानी b square minus four a c बराबर जीरो हो जाना चाहिए। तो बी का वैल्यू कितना है, बी का वैल्यू थ्री पी है, मतलब ये हो गया थ्री पी का होल स्क्वायर, है ना, बी का स्क्वायर मतलब थ्री पी के whole square minus four into a का वैल्यू नौ इंटू सी का वैल्यू फोर इक्वल टू कितना, जीरो। भाई ये जीरो है ना। अच्छा, यहाँ से तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ और पी का स्क्वायर पी स्क्वायर। चलिए यहाँ से कितना हुआ, ये हुआ आपका दोस्तों, सीधे सीधे इसको ऐसे करिए ना, ये आपका चार चौक सोलह, सोलह गुणे नौ कर दीजिए। क्यों कर रहे हैं पता चल जाएगा। यहाँ से नौ दोनों में है तो नौ को हमने कॉमन ले लिया, नौ हमारा आ गया कॉमन, या फिर नौ से तीनों में डिवाइड कर दीजिए सब में, है ना, दोनों साइड। तो नौ से इसमें डिवाइड करेंगे तो ये सीधे सीधे पी स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ नौ से डिवाइड करेंगे तो सोलह होगा, यहाँ नौ से डिवाइड करेंगे तो जीरो। यहाँ से पी का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, अंडर रूट सोलह, अंडर रूट सोलह, यानी हम कह सकते हैं कि यहाँ पर पी का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा प्लस का सोलह कर रहे हैं, चौदह कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर सोलह होना चाहिए, ठीक है, मतलब ये सीधे सीधे चार आ जाएगा। तो p का वैल्यू यहाँ पर चार होने वाला है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। उम्मीद करते हैं कि समझ में आया होगा। तीन तीनों कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है अगर आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन के सवालों को करना चाहते हैं तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अगला सवाल हम लोग देखते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों वैसा ही एक सवाल और देख लीजिए, क्या दिया है, P के किस मान के लिए द्विघात समीकरण, ये आपको द्विघात समीकरण दे रखा है कि मूल बराबर होंगे। बराबर का मतलब क्या, समान होने चाहिए, समान होंगे, इक्वल होंगे। तो इक्वल कब होता है, हमने आपको अभी अभी बताया कि भाई b square minus four A C जब जीरो के बराबर होगा तभी तो उसके दोनों मूल बराबर होंगे, दोनों रूट्स इक्वल होंगे। अब यहाँ पर ए का वैल्यू देखिए, ए का वैल्यू आपको चार दे रखा है, बी का वैल्यू दोस्तों यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा है, ये बी का वैल्यू है, और ये हुआ आपका सी का वैल्यू, बस इसमें रख दीजिए। बी का वैल्यू कितना है, माइनस दो पी प्लस वन है ना, तो बी का वैल्यू कितना, minus two P plus one, P plus one, और इस पूरे का आपको स्क्वायर करना है क्योंकि बी का स्क्वायर हो रहा है, माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू कितना है चार इंटू सी का वैल्यू भी चार, इक्वल टू इधर जीरो हो गया। अब इसको बस सॉल्व करना है आपको, देखिए सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपको दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा माइनस टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर होगा, है ना, माइनस टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, और p plus one का whole square, p plus one का होल स्क्वायर माइनस इधर से कितना हो गया, ये हो गया आपका सोलह गुणे चार, है ना, चार चौक सोलह गुणे चार इक्वल टू जीरो। सबको चार से डिवाइड कर दीजिए, तो जब हम चार से डिवाइड करेंगे तो इधर बचेगा आपका p plus one, है ना, p plus one का होल स्क्वायर, चार तो कट जाएगा, माइनस यहाँ बचा सोलह, ये माइनस सोलह उधर जाएगा तो प्लस सोलह हो जाएगा, यानी इक्वल टू सोलह हो गया। यहाँ से p plus one का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, p plus one का वैल्यू आपका आ जाएगा चार, है ना, क्योंकि इधर स्क्वायर लगा है तो उधर स्क्वायर रूट लग जाएगा, तो सोलह का स्क्वायर रूट चार होता है। अब यहाँ से p का वैल्यू कितना आ गया, तीन आ गया, चार माइनस एक तीन आ जाएगा, p का वैल्यू तीन होगा दोस्तों। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, है ना। तो ऐसे सवाल अब जब भी आएंगे तो आप लोग बना ले जाएंगे, जिसमें आपको रूट्स बराबर दे रखा हो और वहाँ पर p का वैल्यू, k का वैल्यू कुछ भी पूछे तो आप आसानी से बना ले जाएंगे। बशर्ते बस इसको याद रखिएगा आप लोग, है ना, जब मूल आपके बराबर होंगे तो b square minus four A C यानी डिस्क्रिमिनेंट जो उसका होता है वो जीरो के बराबर होता है, ठीक है। चलिए तो इस क्लास के अंदर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि ये क्लास आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। आगे हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही धमाकेदार सवालों को लेकर जो कि आपके हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार बार पूछे जाते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।